फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? तो आज मैं लेके आ चुकी हूँ व्लॉग का तीसरा पार्ट, यानी कि आगरा टू जयपुर। तो अभी मैं हूँ आगरा में ही और आगरा में ताजमहल हमने देख लिया, आपको भी अच्छे से दिखा दिया है। तो आप भी हमारे साथ एंजॉय करते रहें कि कहाँ कहाँ हम गए और क्या क्या देखा। तो जैसा कि अभी हम आ चुके हैं ताजमहल को देखने के बाद, रास्ते में मतलब जिधर मेरा रूम था वो पहले पड़ता था आगरा फोर्ट, तो लेकिन सुबह सुबह हम लोगों ने पहले ताजमहल का नज़ारा देखा और फिर आ चुके हैं आगरा फोर्ट। तो ये ताजमहल के बस यानी कि जो लोकल बस होता है वहाँ पे चलता है, वहाँ पे बस में हम ताजमहल देखने के बाद बैठ चुके हैं और अब निकलते हैं आगे की सफ़र की तरफ। तो इस व्लॉग को आप एंजॉय करते रहें, यानी कि तीसरा व्लॉग है। अगर आपने दो और व्लॉग को नहीं देखे आपको मज़ा नहीं आएगा, तो दो और व्लॉग को आप जाके देखें और इन्जॉय करें, बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। तो ये चौराहा है जहाँ पे मतलब यहाँ पे बहुत ज़्यादा भीड़ लगी हुई है, यानी कि आगरा फोर्ट के सामने नाश्ता पानी जो भी है। और हम लोग बहुत भूखे थे तो हम लोगों ने तो मतलब हम ही को वीडियो संभालना है तो खाने में हम भी लग चुके थे, जहाँ पे हम मतलब वीडियो शूट नहीं कर पाए हैं। अब आ चुके हैं लाइन में, जिधर लाइन बनी हुई है जेंट्स की अलग और लेडीज़ की अलग। और सबसे बड़ी बात तो यार, जहाँ जाओ बस खाने का बैग ही पहले जब्त कर लेते हैं, बाकी बात काम तो बाद में होता है। और चहचहाती चिड़ियाँ, मतलब बहुत ज़्यादा समय नहीं था, यानी कि दस या ग्यारह के तकरीबन जो है हम लोग आगरा फोर्ट पहुँच चुके थे। और हमारी बेटी तो बहुत ही ज़्यादा रो रही थी, क्योंकि पहले पर्स चेकिंग होती थी, उसमें खाने का कोई सामान रहता था और उसको रख लिया जाता था। खैर सब काम जो भी प्रोसेस होता वो सब होने के बाद हम लोग आगे की तरफ यानी कि आगरा फोर्ट देखने निकल चुके हैं। आप यकीन मानिए, जैसा कि आप सभी ने जोधा अकबर को खूब ज़्यादा प्यार दिया है, यानी कि उस सीरियल को, तो आपने जैसा व्यूज़ उसमें देखा था सेम टू सेम वैसा नज़ारा मतलब रियल में देख के काफ़ी ज़्यादा मज़ा आ गया। लगा कि हाँ वाकई में मतलब सेम वैसा ही है यार, शूटिंग तो महल में ही होती है ना, तो वैसा ही तो रहेगा। लेकिन हाँ अपने आंखों से देखा, मतलब टीवी को छोड़ के, तो बहुत ही अच्छा लगा। हालांकि यहाँ पे शूटिंग नहीं हुआ, लेकिन जो है हर महल थोड़ा सा मिलता जुलता रहता है। और ये है यहाँ पे जहाँ राजा महाराजा बैठ के न्याय यानी कि प्रजा की जो भी आ, क्या कहते हैं दीवाने ख़ास, वहाँ पे मतलब जो प्रजा होती थी अपनी समस्या को कहती थी, ये वो जगह है जहाँ पे अच्छे से सब लोग अपनी बातों को कह के राजा से मनवाते थे या बताते थे, तो ये वो जगह है। अब हम निकल चुके हैं आगे की तरफ और नक्काशी तो बहुत ही अच्छी थी, यानी कि जो भी डिज़ाइन थी बहुत ही बारीकी से और बहुत ही ज़्यादा मेहनत किया गया। और यहाँ तक मतलब वहाँ पे काम भी चल रहा था, क्योंकि काफ़ी पुराना है तो थोड़ा-थोड़ा कहीं ना कहीं क्रैक आ चुका है, जिसकी वजह से मरम्मत भी शुरू है। अब ये वो जगह है यानी कि यहाँ से पूरे रानियाँ या दासी जो भी है, जो महल के अंदर रहते थे, पूरा शहर का नज़ारा कुछ इस तरीके से लेते थे और यकीन मानिए बहुत ही अच्छा लगा। अगर सबसे पहले मैं आप लोगों को याद दिलाना चाहती हूँ, देखते देखते आप लोगों ने लाइक करना भूल गए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लें, शेयर कर लें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपको याद होगा कि कहीं ना कहीं आपने ये चीज़ जो आगे है वो देखा होगा कि तोप दगाते हुए या कभी रानी लक्ष्मीबाई को जंप करते हुए घोड़े से, सेम वैसा ही मुझे लगा मुझे लगा, आप लोगों को लगा कि नहीं लगा आप बताइएगा। और महल तो यार इतना बड़ा इतना बड़ा, मैं तो कहती हूँ कि मतलब जो मोबाइल की ज़रूरत आज है उस ज़माने में थी, यानी कौन मतलब कौन आदमी कहाँ रहता है, मतलब ढूंढते ढूंढते ही थक जाए। पर देखिए जहांगीर की न्याय की जंजीर, यहाँ पे न्याय होता था। और ये देखिए एरिया ये भी बहुत बड़ा है और यहाँ पे रानी हुई या दासी हुई, सब लोग बैठ के अपना बातचीत जो भी होता था वो बातचीत करते थे। यहाँ पे हमारे दोनों बच्चे खूब इंजॉय कर रहे हैं क्योंकि वो तो अपने अम्मा से सिर्फ रानी और राजा की कहानी ही सुनते हैं। आज रियलिटी में उन्होंने महल देखा तो उन्हें बहुत ही अच्छा लगा। और यहाँ पे उनके पापा जो है बच्चों का फ़ोटो शूट कर रहे हैं और पीछे से हम भी पहुँच चुके हैं ब्लॉगिंग करने। जी हाँ, आप लोगों को ये वीडियो, ये व्लॉग कितना अच्छा लगा आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, यानी कि इसके आगे हम जाने वाले हैं कहीं और। जी हाँ, इसे जानने के लिए और इसे देखने के लिए बने रहना पड़ेगा हमारे साथ। तो यहाँ का सफ़र यहीं पे ख़त्म होता है और हमारी ट्रेन जो है आगरा टू जयपुर वो कैंसिल हो चुकी थी, तो यहाँ पे मतलब तुरंत का तुरंत हमें बस बुकिंग करनी पड़ी, यानी कि जो डबल डेकर बस होती है। तो बच्चे इतना ज़्यादा थक चुके थे सुबह से, पहले ताजमहल देखे फिर आगरा फोर्ट, और ये लगभग चार से पाँच बजे का समय है जहाँ पे बच्चे थक के सो गए। और,
और आगरा से मतलब जाने वाले रा, आगे रास्तों में मतलब टोल टैक्स ज़्यादा ही बना हुआ था। मतलब इस रास्ते पे वैसे तो मैंने सुना था कि टोल टैक्स ज़्यादा नहीं देना पड़ता है क्योंकि रोड अच्छी है तो टोल टैक्स तो देना ही देना है। और आप लोग हमारे साथ बने रहें, यानी कि जयपुर के लिए निकल चुके हैं। वीडियो को कर ले लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं हम जयपुर में, तब तक के लिए बाय बाय।